नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
फ्रेंड्स, स्वागत है आपका study for civil services में और मैं आज आपको कराने वाला हूं UPPSC current affairs के लिए टेस्ट हम आज करेंगे। वहां सारे के सारे करंट, current affairs देखेंगे क्वेश्चंस के साथ, उनके आंसर्स भी मैं आपको बताऊंगा, तो ध्यान से कीजिएगा। अगर आप किसी भी civil services के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे पेड ग्रुप और पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए कॉल कीजिए इन नंबर्स पे। फ्रेंड्स, यहां आपको वर्ल्ड क्लास मटेरियल मिलेगा। और एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए कि ज्वाइन कीजिए हमारा जरूर से जरूर ये आपका फ्री जो टेलीग्राम ग्रुप है हमारा पास at the rate study for civil services, ये आप जरूर ज्वाइन कीजिए। यहाँ आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम आपका, और आपके current affairs यूपी का जो आपकी टेस्ट डेट है फिफ्थ अगस्त 2020 की, ये वाला टेस्ट हम आज देखते हैं इस लेक्चर में। तो फ्रेंड्स, पहला आपका जो क्वेश्चन है कि जो आपके 100 इंडिकेटर्स हैं आपके एसडीजी 2, ये जो आपके एसडीजीज हैं इनको हम बोलते हैं आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। 2.0 में याद रखना, 2.0 में कितने आपके टारगेट्स कवर होते हैं? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका 16, क्या है 16 आंसर है आपके। जो आपके 100 संकेतक हैं आपके एसडीजी के, वो आपके 16 लक्ष्यों को समावेशित करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि जो आपका सेवनटीन्थ जो आपका, आपका गोल है, एम है, सत्रहवां जो आपका लक्ष्य है, वो आपके उस पर अभी हम इसको इंक्लूड नहीं करते हैं इनमें, क्योंकि, क्योंकि वो आपका नेशनल इंडिकेटर्स उस चीज के लिए अवेलेबल नहीं थे, तो इसलिए हम इनमें इंक्लूड नहीं करते। तो आपको जो आंसर होगा वो होगा आपका 16। याद रखना फ्रेंड्स, 16 आंसर होगा इसका। जो आपका दूसरा क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो है कि देश भर के जितने भी हमारे पास इंक्यूबेटर पारिस्थितिकी तंत्र में समग्र प्रगति को प्रोत्साहित करने की प्रमुख पहल के तहत किसने एक मजबूत पारिस्थितिकी तंत्र हेतु I A I M I C R E S T, ये एक कार्यक्रम है आपका, किसने इसकी शुरुआत की थी, किसने लॉन्च किया था आपका A I M I C R E S T CREST programme for a strong ecosystem as a major I initiative to encourage overall progress in the incubator ecosystem across the country. Friends ये देखिए यहाँ पे फर्स्ट आपका HRD ministry है, department of science, सी आपका विप्रो है। तो इन तीनों में से किसी ने भी शुरुआत नहीं की थी। ये जो अटल इनोवेशन आपका मिशन है, ये जो ए I am है यहाँ पे अटल इनोवेशन मिशन है, उसने शुरुआत की थी I C R S E T की। और ये किसके है अटल इनोवेशन, ये आपका नीति आयोग का है। तो इसका राइट आंसर आपका होगा फ्रेंड्स नन। इसका आंसर क्या होगा डी, जो क्या है हमारे पास नन। इसकी शुरुआत किसने की थी आपकी, नीति आयोग ने, याद रखना फ्रेंड्स। और ये जो आपका प्रोग्राम है, ये आपका जो आपके स्टार्टअप्स होते हैं ना, जो हाई परफॉर्मेंस स्टार्टअप्स होते हैं, उनके ऊपर आपका मेनली फोकस करता है। उसके बाद फ्रेंड्स जो ये अटल नवाचार मिशन हमने स्टार्ट, आपका नीति आयोग ने स्टार्ट किया है, ये आपका उन्होंने, अ, जो आपका Bill and Melinda Gates Foundation है उसके साथ मिलके, और प्लस आपका वाधवानी फाउंडेशन है उसके साथ मिलके इन्होंने ये स्टार्ट किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, जो कि आपका ये नीति आयोग का है, ये आपका A I M Atal innovation mission, Atal Navachar mission.
देखिए, फिर उसके बाद आपके पास आता है वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप और एंटर एम्पावरमेंट प्रोग्राम। ये किसका इनिशिएटिव है? ये देखिए फ्रेंड्स, है नीति आयोग है, ministry of women and child development, department of science. ये नहीं, तीनों में से किसी का नहीं है। ये आपका आईआईटी दिल्ली ने स्टार्ट किया है। क्या महिला उद्यमिता और सशक्तिकरण किसकी पहल है? ये आपका आंसर होगा इसका डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये किसकी पहल है? ये आपकी आईआईटी दिल्ली की पहल है। ये आपका आईआईटी दिल्ली के द्वारा पहली ऐसी पूरी आपके पूरे इंडिया में आपकी ऐसी सामाजिक पूरे राष्ट्रीय पहल है जिससे कि आपका जो आपका औरतों के लिए, महिलाओं के लिए इकोसिस्टम होगा वो आपका मजबूत होगा। और इसकी स्थापना डब्ल्यू डब्ल्यू ई ई की स्थापना किसने की है? ये दिल्ली के जो आपके आईआईटी दिल्ली के जो निदेशक हैं पी प्रोफेसर वी रामागोपाल राव, इन्होंने ये इसकी स्थापना की है फ्रेंड्स। और ये भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा समर्थित है। किसके जो मिनिस्ट्री है हमारे पास साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, वो जो डिपार्टमेंट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, उसके द्वारा इसको समर्थन प्राप्त है फ्रेंड्स। देखिए, फिर आपका क्वेश्चन आता जो भी हमारे पास नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020 में, वो किसके मतलब अप्रूव हुई है अभी अभी, तो कैबिनेट ने अप्रूव किया ना उसको, अभी अभी आपने न्यूज़पेपर से पढ़ा होगा, तो वो किसको रिप्लेस करेगी, यानी कि किसका स्थान लेगी इनमें से? तो ये आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ इक्यानवे है, फिर आपकी शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति उन्नीस सौ छियासी है, फिर आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ नवासी है। तो इन सब में से क्या आंसर होगा फ्रेंड्स? देखिए, इसमें कुछ ऐसा एक्सप्लेन करने वाला कुछ है नहीं, तो ये किसको रिप्लेस करेगी? ये आपकी रिप्लेस करेगी बी को, national policy on education NPE उन्नीस सौ छियासी, नाइनटीन एटी सिक्स। फ्रेंड्स याद रखिएगा क्या आंसर है इसका, बी है। फिर है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, जो आपकी अभी नए एजुकेशन, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, जिसकी हमने लास्ट क्वेश्चन में बात की थी 2020 वाली, वो उन्होंने उसमें बताया था कि 1986 की जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी उसको रिप्लेस करेगी। अब इसमें कहते हैं जो पहले उस एजुकेशन पॉलिसी का आपका टेन प्लस टू का स्ट्रक्चर था, पहले जो हमारा चल रहा था टेन प्लस टू का स्ट्रक्चर, वो अब किसमें मॉडिफाई होगा? वो आपका पांच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार में आपका मॉडिफाई होगा। तो ये किस एज के ग्रुप को कवर करेगा फ्रेंड्स? नई शिक्षा नीति के अनुसार टेन प्लस टू की जो पुरानी आपकी संरचना थी वो अब एक नए प्रारूप में आ गई, आपकी five plus three plus three plus four प्रारूप से संशोधित की जाएगी। इसमें आयु वर्ग पूछा गया कि वो किस आयु वर्ग को कवर करेगा फ्रेंड्स। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है आपके तीन साल से लेकर अठारह साल तक की वो आयु वर्ग को कवर करेगा। क्या तीन साल से अठारह साल तक की आयु वर्ग को कवर करने वाला है ये। अब देखते हैं हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें हमें बताना है कि इनमें से कौन कौन से इनकरेक्ट है, यानी कि इसमें से गलत हमें चुनना है। तो पहली हमारी स्टेटमेंट क्या है, जो हमारे पास इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर है, जिसको हम आईटीआर बोलते हैं, वो आपका एक्सपेरिमेंटल फ्यूजन रिएक्टर फैसिलिटी है। और ये किसके अंडर कंस्ट्रक्ट हो रहा है? ये आपका जर्मनी के अंडर कंस्ट्रक्ट हो रहा है। फ्रेंड्स, ये जो हमारे पास फर्स्ट वाली स्टेटमेंट है, ए वाली स्टेटमेंट है, ये आपके ऊपर ये क्या हो जाएगी? ये आपकी हो जाएगी गलत, क्योंकि जर्मनी के अंडर कंस्ट्रक्ट नहीं हो रहा है। ये किसके अंडर कंस्ट्रक्ट हो रहा है? ये आपका फ्रांस के अंडर कंस्ट्रक्ट हो रहा है। जो हमारे पास अंतरराष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोगिक रिएक्टर है, वो आपका जर्मनी में एक प्रायोगिक संलयन आपका रिएक्टर सुविधा है, जो ऊर्जा के भविष्य से स्रोत के रूप में परमाणु संचलन की व्यवहारता साबित करने के लिए निर्माणाधीन है। नहीं, यहाँ पे जर्मनी गलत है। जर्मनी की क्या होना चाहिए? आपका फ्रांस होना चाहिए। फिर जो आपकी दूसरी स्टेटमेंट है, दूसरी स्टेटमेंट आपकी कहती है कि इंडिया आपका फुल सिक्स्थ पार्टनर बन गया है। किसका? इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर का, आईटीईआर का। किसमें? दिसंबर 2005 में। नहीं, ये दिसंबर 2005 में इंडिया जो पार्टनर बना वो सेवंथ पार्टनर बना। कौन सा? फुल सेवंथ पार्टनर। तो ये बी स्टेटमेंट है, वो भी आपकी रॉन्ग हो जाएगी। चलिए फिर हम आप इसकी सी स्टेटमेंट भी देख लेते हैं। सी स्टेटमेंट कहते हैं कि ITER India institute for plasma research IPR, ये क्या है? ये एक इंडियन डोमेस्टिक एजेंसी है टू डिजाइन, क्या करती है? डिजाइन करती है, बनाती है और डिलीवर करती है क्या? Indian in kind contribution to ITER। तो ये सेंस से आपकी सी वाली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आईटीईआर इंडिया जो आईपीआर आपका है, रिसर्च सेंटर है, आईटीईआर में डिजाइन, निर्माण और वितरण के भारतीय योगदान के हेतु एक भारतीय घरेलू एजेंसी है। ये आपका बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ पे बी है तो यहाँ पे सी होना चाहिए, ये वाला आपका बिल्कुल सही है। तो आपकी इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट्स कौन सी हो गई? आपकी फर्स्ट ए एंड बी इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट्स हो गई है। ए और बी आपकी इसमें क्या है? ए एंड बी आपकी रॉन्ग स्टेटमेंट्स है, बाकी सी आपकी बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? यहाँ पे ये देखिए डी होगा, तो more than one of the above answer हो जाएगा इसमें से, उपरोक्त में से एक से अधिक आपका गलत है। चलिए सेवंथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे इन्होंने सेवंथ क्वेश्चन में पहले बोला है, हाल ही में गुवाहाटी को पूर्वोत्तर यानी कि नॉर्थ ईस्ट का पहला मैनहोल क्लिनिक रोबोट, यानी कि जिस, जिसका नाम क्या है? बैंडिकॉट, उसका पहला मैनहोल क्लिनिक रोबोट प्राप्त हुआ है, जिसका नाम है बैंडिकूट, ये रोबोट का नाम है। तो ये बिल्कुल आपका सही है। गुवाहाटी को आपका नॉर्थ ईस्ट में गुवाहाटी को सबसे पहला मैनहोल क्लीनिंग रोबोट, यानी कि जो आपके जो गटर होते हैं उनकी क्लीनिंग के लिए रोबोट जो बैंडिकॉट नाम है वो प्राप्त हुआ है, बिल्कुल सही है। यह भारत का पहला मैनहोल क्लीनिंग रोबोट है, यानी कि गटर साफ करने वाला पहला आपका रोबोट है ये पूरे इंडिया का, बिल्कुल सही है, भारत का है, जिसे जेनरोबायोटिक्स के द्वारा विकसित किया गया है, जो एक त्रिवेंद्रपुरम का स्टार्टअप है। हाँ जी, ये त्रिवेंद्रपुरम आपकी केरला की कैपिटल है, ये वहां का स्टार्टअप है और जेनरोबोटिक्स ये जो आपकी कंपनी है इन्होंने इसको विकसित किया है। दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स सी। क्या होगा इसका आंसर? सी। चलिए एट्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें भी हमें क्या करना है? इसमें हमें सही कथन चुनने हैं, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। टोबैको अनमैन्युफैक्चर्ड, यानी कि इंडिया क्या है आपका थर्ड है, किसमें? प्रोडक्शन में, आफ्टर चाइना एंड ब्राजील। उसके बाद बिल्कुल सही है स्टेटमेंट आपकी, थर्ड है इंडिया आपका। एरेबल लैंड इंडिया का है आपका सेकंड है आपका यूएसए के बाद, यानी कि जो कृषि योग्य भूमि है जहां टोबैको उगाया जाता है तो वहां पे इंडिया का कौन सा नंबर है? इंडिया का आपका दूसरा स्थान है, किसके बाद? यूएसए के बाद। और गैर प्रसंकृत तंबाकू जो है वो भारत का, उसमें आपका क्या है? भारत में उसका तीसरा स्थान है। चाइना का पहला है, ब्राजील का दूसरा और भारत का आपका तीसरा है। तो इसका सही आंसर होगा वो आपका सी हो जाएगा। बोथ स्टेटमेंट, दोनों की दोनों जो हमारे पास कथन है वो आपके सही है। देखिए फ्रेंड्स, फिर हम कहते हैं कि आपका ये नाइन्थ आपका क्वेश्चन यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट ध्यान, इनकरेक्ट स्टेटमेंट चुननी है कि इन दोनों स्टेटमेंट जो यहाँ पे दी गई है उसमें से गलत कौन सी है वो आपको बतानी है। जो कॉफी हमारे पास ग्रीन कलर की कॉफी होती है, इंडिया क्या है उसमें, इंडिया की रैंक क्या है? एट्थ। किस किस के बाद? ब्राजील पहला है उसमें, वियतनाम, कोलंबिया, इंडोनेशिया, होंडुरास, इन सब के बाद, पेरू के बाद इंडिया की रैंक क्या है इसमें एट्थ बताई गई है, लेकिन ऐसा वहाँ पे जो हमारा लेटेस्ट एग्रीकल्चर डाटा आया है, वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद तो ये क्या हो गई आपकी स्टेटमेंट? फ्रेंड्स, ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है, क्योंकि इंडिया वहाँ पे जो लेटेस्ट एग्रीकल्चर डाटा है वहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ है। तो यहाँ पे इन्होंने इंडिया को एट्थ बोला है, पहले से ही इंडिया की पोजीशन क्या थी, एट्थ थी। ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है। जो हरित कॉफी है वो आपकी, उसमें इंडिया का जो स्थान है वो आपका क्या है, आठवां है। पहला किसका, ब्राजील का, दूसरा वियतनाम का। फिर अगर हम मेज प्रोडक्शन की बात करते हैं, यानी कि मक्का उत्पादन की बात करते हैं, तो उसमें आपका इंडिया का जो स्थान है वो क्या है, आपका फिफ्थ है। इंडिया की पोजिशन क्या है आपकी, भारत की पोजिशन आपके पाँचवें स्थान पर है भारत आपका मक्का उत्पादन में। पहला कौन है, पहला आपका अमेरिका है, दूसरा आपका चीन है, तीसरा ब्राजील और चौथा अर्जेंटीना है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा आपका डी, कि कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। ये देखिए यहाँ पे आपके लिए दसवां क्वेश्चन है और इसमें क्या है, इसमें कहा है कि जो मंथ ऑफ अगस्त है हमारे पास, यानी कि अगस्त के महीने को हम क्या बोलते हैं, month of revolution rights and reform. अगस्त के महीने को उन्होंने क्रांति का महीना बोला गया है और किसका, अधिकार और सुधार का महीना, क्रांति अधिकार और सुधार का महीना अगस्त को बोला गया है। और इसमें से जो भी आपके यहाँ पे देखिए कुछ मूवमेंट्स हैं आपके, कुछ आंदोलन हैं, ये सब दिए हुए हैं, उसको आपको अरेंज करना है एक ऑर्डर में। तो चलिए देखते हैं हमारे पास जो क्विट इंडिया मूवमेंट है फ्रेंड्स, वो आपकी कब हुई थी, 8 अगस्त को स्टार्ट हुई थी। उसके बाद जो हमारे पास इंडिपेंडेंस डे आता है हमारे पास, वो आपका 15 अगस्त में आता है। रिपब्लिक डे जो आता है आपका, ये देखिए रिपब्लिक डे तो नहीं आता है यहाँ पे, रिपब्लिक डे 26 जनवरी में, तो इसकी जगह क्या आता है, इंडिपेंडेंस डे आपका 15 अगस्त को। वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे जो आपका आता है ये आता है आपका 19 अगस्त को। फिर उसके बाद सद्भावना दिवस आता है आपका 20 अगस्त को। और जो आर्टिकल 370 हमने खत्म किया था, जिसकी वजह से हमारे पास दो यूनियन टेरिटरीज बनी है, वो आपको 5 अगस्त का हुआ था। और जो ट्रिपल तलाक का बिल आपका पास हुआ था, ये आपका हुआ था 1 अगस्त को। तो इसके अकॉर्डिंग जो आपका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वो हो जाएगा आपका डी, कि सबसे पहले अगस्त के महीने में क्या हुआ था, ट्रिपल तलाक 1 अगस्त को, मैंने अभी आपको बताया ना। 15 अगस्त को हमारे पास क्या होता है, हमारा स्वतंत्रता दिवस होता है फ्रेंड्स। यहाँ रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस गलती से लिख दिया गया क्योंकि 26 जनवरी को आता है, इसकी जगह आप स्वतंत्रता दिवस है फ्रेंड्स, जो कि 15 अगस्त को आता है। भारत छोड़ो आंदोलन आपका 8 अगस्त को था। आपका वर्ल्ड जो ह्यूमैनिटेरियन डे, विश्व आपका मानवतावादी दिवस जो है आपका, वो आपका 19 अगस्त को है। सद्भावना दिवस आपका 20 अगस्त को आता है। और आपका जो ये ट्रिपल तलाक 1 अगस्त को, धारा 370 को समाप्त किया था, वो आपका 5 अगस्त को हुआ था। तो इसका आंसर आपका करेक्ट डी हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, एक मास्क अनेक जिंदगी, एक मास्क अनेक जिंदगी, ये जो आपका एक कैंपेन चलाया गया था जागरूकता फैलाने के लिए, एक जागरूकता अभियान था, ये आपका अगस्त में चलाया गया था। कौन से महीने में? अगस्त के महीने में 1 से 15 तक चलाया गया था। ये कौन सी स्टेट ने आपका लॉन्च किया था? पहला देखिए, state having largest number of tiger population. मुझे बताइए कि कौन सी ऐसी स्टेट है हमारे इंडिया की जिसमें सबसे ज्यादा लार्जेस्ट आपकी टाइगर पॉपुलेशन है फ्रेंड्स। पहला क्या है इसमें आपका एमपी में सबसे ज्यादा है फर्स्ट, सेकंड आपका आपका दूसरा आता है कर्नाटका, तीसरा आपका आता है गुजरात टाइगर की पॉपुलेशन के बारे में। फिर हमारा पूछा है कि क्या वो स्टेट थी जिसके पास लार्जेस्ट आपकी एलिफेंट पॉपुलेशन है। तीसरा पूछा गया है कि क्या वो स्टेट थी जिसके पास आपकी सबसे ज्यादा लायन की पॉपुलेशन है, यानी कि शेरों का संख्या वाला राज्य है और सर्वाधिक हाथियों की संख्या वाला राज्य है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा?
इसका आपका आंसर होगा फ्रेंड्स फ़र्स्ट ए ए इसका आंसर है ए, जहाँ पे आपके सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला जो राज्य है, यानी कि कौन सा है वो? वो आपका मध्य प्रदेश। एक मास्क अनेक ज़िंदगी, ये जो चलाया गया था, ये किसने चलाया था? मध्य प्रदेश ने चलाया था। याद रखना इसका आंसर होगा ए। फ्रेंड्स फिर उसके बाद आता है हमें इसमें से गलत जो आपका कथन है वो चुनना है, गलत चुने, ठीक है। फ़र्स्ट स्टेटमेंट देखिए, जो इंडिया का फ़र्स्ट आपका सोलर पावर फेरी है which has won first Geese electric boat award Gustave Tro UV award is Aditya, यानी कि आदित्य जो आपकी भारत की क्या है, पहली सोलर पावर्ड फेरी है। फेरी क्या होता है? एक छोटा शिप होता है। फेरी क्या होता है? छोटा शिप होता है। और आदित्य भारत का ऐसा पहला सोलर पावर क्या है, फेरी बना है जिसने पहली बार गुसीज इलेक्ट्रिक बोट अवार्ड जीता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका बिल्कुल सही है, आदित्य ही पहला है आपका। फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आपकी 2020 में आपकी लॉन्च हुई है, में वंचित छात्रों और समूहों के लिए जेंडर इंक्लूजन फंड, ये याद रखना, gender inclusion fund special education zone की स्थापना पर जोर दिया गया है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें से हमें गलत चुनना था, इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास डी। देखिए तेरहवां क्वेश्चन है, जो हमारे पास विश्व का, जो हमारे पास विश्व का पहला large scale chemical production plant to completely run on renewable power. Renewable power आपको पता है ना क्या होता है, सोलर विंड वगैरह ये सब जो आपकी होती है, सारी आपकी रिन्यूएबल पावर रिसोर्सेज होते हैं। तो हमें बताना है कि पहला जो अक्षय ऊर्जा से पूरी तरह से अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला दुनिया का पहला बड़े पैमाने पर रासायनिक उद्याप उत्पादन संयंत्र किस देश में स्थित है? फ्रेंड्स पहला यहाँ पे इटली, फ्रांस, नॉर्वे, नहीं, इन तीनों में कहीं भी स्थित नहीं है। इसका आंसर होगा आपका डी, क्योंकि ये कहां पे स्थित है? इसका आंसर है स्पेन। फ्रेंड्स कहां पे स्थित है? स्पेन में। चलिए आपके लिए फोर्टीन क्वेश्चन आया यहाँ पे, उन्नत भारत जो अभियान है वो आपका कौन सी मिनिस्ट्री का आपका फ्लैगशिप प्रोग्राम है, यानी कि उन्नत भारत अभियान आपका इन मंत्रालयों में से किसका एक प्रमुख कार्यक्रम है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स ये आपका एचआरडी का है, human resource and development ministry का क्या है आपका उन्नत भारत अभियान फ्लैगशिप प्रोग्राम है एचआरडी मिनिस्ट्री का, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का है। फिफ्टींथ क्वेश्चन में देखिए हमें यहाँ पे गलत चुनना है, इनकरेक्ट चुनना है। यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क जिसे हम ईवीआईएन कहते हैं, ये आपका इनोवेटिव टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन है जो कि आपका क्या करेगा, स्ट्रेंथन करेगा इम्यूनाइजेशन सप्लाई चेन्स को अक्रॉस the आपका कंट्री। ये आपका बिल्कुल सही है, फर्स्ट आपका बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जो आपका ईवीआईएन है वो एक नवीन तकनीकी समाधान है जिससे जिससे हमारे देश भर में टीकाकरण आपूर्ति श्रृंखला प्रणालियों को मजबूत किया जाएगा। बिल्कुल सही है। इसका उद्देश्य क्या होगा ईवीआईएन का, कि देश के किसी भी कोल्ड चेन, और ये इसका जो एम है फ्रेंड्स, इसका जो उद्देश्य है वो हमारे जितने भी देश में कोल्ड चेन पॉइंट्स हैं आपके, वैक्सीन स्टॉक है, फ्लो और स्टोरेज आपका टेम्परेचर है, उसका ये वास्तविक समय की आपकी जानकारी देगा। यह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा, यानी कि ये आपका नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर आता है, और किसके अंडर है ये, ministry of health and family welfare. तो ये स्वास्थ्य और परिवार कल्याण, जो परिवार कल्याण मंत्रालय है हमारे पास, उनका जो आपका राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन है उसके अंतर्गत कार्य करता है। तो इसके आपकी तीनों की तीनों जो स्टेटमेंट्स है वो बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, नन। उसके बाद आपका सोलहवां क्वेश्चन है, ये जो आपका विद्यार्थी विज्ञान मंथन, ये किसकी एक पहल है? फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका इसका आंसर है आपका ए, विज्ञान भारती, जिसको हम विभा बोलते हैं। क्या है इसका आंसर? विज्ञान भारती। और ये जो आपका चलाया गया, ये जो प्रोग्राम है आपका, ये आपका कक्षा छठी से लेके कक्षा ग्यारहवीं तक के बच्चों को, बच्चों में आपके साइंस को पॉपुलर करने के लिए, साइंस को लोकप्रिय बनाने के लिए, फेमस करने के लिए प्रोग्राम आपका चलाया गया है। फ्रेंड्स, अब इसमें पूछा गया है, ये आपका सेवनटीन्थ है कि आपके अरब वर्ल्ड में, अरब देशों में पहला देश कौन सा है जो कि आपका न्यूक्लियर एनर्जी का उत्पादन करने लगा है। इसका आंसर है आपका सी, यूनाइटेड अरब एमिरेट, संयुक्त अमर अमी, अरब अमीरात। इसका आंसर क्या होगा? सी। और उस न्यूक्लियर पावर प्लांट जो यहाँ पे आपका पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट है यूएई में, उसका नाम है आपका बर, बराक न्यूक्लियर पावर प्लांट। क्या है? बराक न्यूक्लियर पावर प्लांट। यहाँ देखिए, यहाँ हमें सही चुनना है जो हमारे पास करेक्ट है। जो थर्ड एडिशन था हमारे पास खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, वो कहाँ हुआ? 2020 का, वो आपका गुवाहाटी आसाम में हुआ। उसके बाद Vijay the tiger and Jaya the black buck, ये उस टूर्नामेंट के क्या थे? ये उस टूर्नामेंट के मैस्कॉट्स थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारे पास फर्स्ट भी सही है, बिल्कुल गुवाहाटी में हुआ है। विजय जो आपका टाइगर था, जया जो आपका ब्लैक बक था, ये उन दोनों के मैस्कॉट्स भी थे। महाराष्ट्र ने आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स में 2020 में उन्होंने चैंपियन ट्रॉफी जीती। किसके साथ? दो सौ छप्पन वहां पे उन्होंने मेडल जीते, 78 जिसमें आपका स्वर्ण पदक, 77 जिसमें आपके जीते उन्होंने आपके सिल्वर और 10 आपके कांस्य पदक जीते। और ये किसने ऑर्गेनाइज किया था ये आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स? ये आपका ministry for youth affairs and sports ने आपका ऑर्गेनाइज किया था। किसके साथ? पार्टनरशिप में school games federation of India के साथ, फिर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ और असम स्टेट गवर्नमेंट के साथ इन्होंने ये आपका ऑर्गेनाइज किया था पार्टनरशिप में। ये कब हुआ था आपका? ये जनवरी नौ, नौ से लेके 22 तक, 9 जनवरी से 22 जनवरी तक हुआ था आपका 2020 में फ्रेंड्स। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सारे की सारी आपकी स्टेटमेंट सही है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका one two three four all B. उसके बाद है आपके पास क्वेश्चन नाइनटीन। इसमें कहा गया है कि जो इंडिया की स्प्रिंटर है, जो सबसे तेज धावक है इंडिया की, बहुत तेज भागने वाली है, हिमा दास, उनका जो निक नेम है, जो उनको प्यार से बुलाया जाता है, उनको धींग एक्सप्रेस कहा जाता है, क्योंकि धींग में पैदा हुई है आपकी। असम है एक धींग की जगह, वहां ये पैदा हुई है। ये आपका जो आपकी टॉर्च बियरर थी, ये कहां पे? Opening ceremony of Khelo India youth games 2020 में, जो कि अभी आपकी कहां हुई थी? असम में। और महाराष्ट्र आपका क्या था? Second Khelo, Khelo India youth games की सेकंड बार महाराष्ट्र ने आपकी चैंपियन ट्रॉफी उठाई है। क्या? 78 गोल्ड, 77 सिल्वर और 101 ब्रॉन्ज मेडल लेके। फ्रेंड्स आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो धावक है आपकी हिमा दास, जिनको धिंग एक्सप्रेस कहा जाता है, उन्होंने उद्घाटन में, उद्घाटन समारोह में वो क्या थी? वो मशाल वाहक थी। और महाराष्ट्र ने दूसरी बार लगातार इस गेमों में पहला नंबर प्राप्त किया है फ्रेंड्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, कि इनमें से दोनों सही है, कोई भी गलत नहीं है। चलिए अब हम देखते हैं आपका बीसवें क्वेश्चन में। यहाँ पे बीसवें क्वेश्चन में आपका क्या है, जो पहला आपका खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए थे वो कहाँ हुए थे? आपके लेह में हुए थे। लेह क्या है आपका? यूनियन टेरिटरी किसकी? लद्दाख की। To promote winter sports in India. और ये किस लिए किए गए थे? ताकि हमारे पास जो आपके आ, जो आपके विंटर स्पोर्ट्स है उनको प्रमोट किया जाए। First ever Khelo India university games ये आपके कहाँ हुए थे? ये आपके उड़ीसा में हुए थे। जो पहले आपके खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स है फ्रेंड्स, ये यूनिवर्सिटी गेम्स है, ये आपके कौन सी स्टेट में होते? उड़ीसा में होते, बिल्कुल सही है। और जो पहले आपके खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए थे, क्या आपके शीतकालीन जो खेल हुए थे इंडिया के, खेलो इंडिया के, वो आपका लेह में हुए थे। किस चीज को बढ़ावा देने के लिए? ये आपके शीतकालीन खेलों का आयोजन किया गया था यहाँ पे, शीतकालीन खेलों को बढ़ावा देने के लिए। तो ये कहां पे हुए थे? ये आपके लेह में हुए थे। फ्रेंड्स दोनों की दोनों आपके करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे जो अका, अकादमी पुरस्कारों की हम बात करते हैं, ये जो ऑस्कर से दिए जाते हैं, ये बयानवे साल के इतिहास में सर्वश्रेष्ठ पिक्चर का पुरस्कार जीतने वाली पहली जो गैर अंग्रेजी भाषा की फिल्म कौन सी है? ये है आपकी पैरासाइट। क्या आंसर है इसका? ये है आपका पैरासाइट बी। फिर देखिए आपका बाईसवां क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए मुझे। ये आपका एक लॉरेस अवार्ड है। कौन सा लॉरेस अवार्ड है? प्रतिष्ठित Laureus world sportsman of the year award है आपका, वो 2020 में किसको दिया गया है? फ्रेंड इसका आंसर होगा आपका ए एंड बी दोनों। क्या लुइस हैमिल्टन को भी दिया गया है और आपका लियोनेल मेसी को भी दिया गया है, दोनों को दिया गया है। हैमिल्टन आपके क्या है? यहाँ पे कार रेसर है फ्रेंड्स। उसके बाद और जो मेसी है आपके, वो आपके फुटबॉल प्लेयर है। तो ये अवार्ड आपका दोनों को दिया गया है और ये पहली बार ये अवार्ड दिया गया है आपका पिछले बीस सालों में। ये जो आपका अवार्ड स्टार्ट हुआ था ये आपका 1999 में स्टार्ट हुआ था और इसको Laureus sports for good foundation इन्होंने आपका स्टार्ट किया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएंगे आपके ए एंड बी बोथ, क्योंकि दोनों को एक साथ मिला है ये। फिर जो आपका ब्रिक्स का सम्मेलन हुआ है, छठा ब्रिक्स का सम्मेलन, एनवायरमेंट मिनिस्टर्स के जो मीटिंग हुई है ब्रिक्स के सम्मेलन में, उसमें इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया था? इंडिया की तरफ से कौन था? इसका आंसर है आपके प्रकाश जावड़ेकर। कौन है आपका? प्रकाश जावड़ेकर। ये आपके क्या है? ये आपके पर्यावरण मिनिस्टर है, पर्यावरण मंत्री हैं। इसमें आपको गलत चुनना है फ्रेंड्स। देखिए कौन कौन सी स्टेटमेंट गलत है वो बतानी है। According to national education policy 2020 MPhil का जो प्रोग्राम होता है हमारे पास वो आपका बंद कर दिया जाएगा। नहीं, ऐसा कुछ ऐसा फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, एमफिल का प्रोग्राम हमारे पास बंद कर देंगे। और जो बांग्लादेश गवर्नमेंट है उसने अपना पहला list of verified news portals निकाला है, बिल्कुल ये भी सही है। बांग्लादेश सरकार ने सत्यापित समाचार पोर्टलों की अपनी पहली सूची जारी की, की गई है, वहां पे की है उन्होंने, बिल्कुल सही है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार जो एमफिल की डिग्री है उसका कार्यक्रम बंद कर दिया जाएगा, दोनों बिल्कुल सही है। तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी, कि दोनों में से कोई भी गलत नहीं है, दोनों सही है। फ्रेंड्स फिर बताइए जो आपकी मौसम, जो आपकी आ, आ, मोबाइल की जो ऐप है मौसम, वो कौन से आपके डिपार्टमेंट ने लॉन्च की है? इसका आंसर है आपका बी, अर्थ साइंस मिनिस्ट्री ने, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया है। उसके बाद आता है अपना देखो अपना देश। ये देखिए देखो अपना देश जो वेबिनार आपकी सीरीज यानी कि वेबिनार श्रृंखला की शुरुआत की गई है देखो अपना देश की, ये आपकी 14 अप्रैल से स्टार्ट की गई थी, 14 अप्रैल से शुरू किया गया था। ये आपकी कौन सी मिनिस्ट्री ने आपकी स्टार्ट की है? इसका आंसर है आपका टूरिज्म मिनिस्ट्री यानी कि पर्यटन मंत्रालय। उसके बाद सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि जो बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी होती है आपकी रिपब्लिक डे के बाद, ये फंक्शन में चीफ गेस्ट कौन होता है? बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी का मुख्य जो प्रमुख अतिथि होता है वो कौन होता है? वो होते हैं हमारे पास भारत के राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया।
फिर उसके बाद हमारे पास अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, ये जो आपका जयकाली जयकाली माता टेंपल है आपका। फ्रेंड्स ये कहां पे है? जयकाली माता टेंपल, ये आपका बांग्लादेश में है आपका। कहां पे स्थित है? ये आपका बांग्लादेश में स्थित है। और इसका उद्घाटन इन्होंने किसने किया था? इसका उद्घाटन किया था ये आपके दीवान थे, इनका नाम क्या था? श्री दयाराम रॉय। क्या नाम था इनका? श्री दयाराम रॉय। और इसका उद्घाटन इन्होंने किया था। ये आपके वहां पे आपके बांग्लादेश में दीवान थे। किसके? वहां पे एक रानी थी आपकी बहाननी। वो रानी कहाँ की थी? बहानी रानी थी आपकी नाटोर की। तो इसका आपका किसने उद्घाटन किया था आपका? याद रखना दयाराम रॉय ने उद्घाटन किया था। और अभी 2000 साल में, 2016 में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इस मंदिर की जो आपके पूर्ण आपका रिकंस्ट्रक्शन के लिए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन हुआ है अभी 2016 में इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। उसके बाद है कि जो आपका अग्निप्रस्थ है फ्रेंड्स, क्या है? अग्निप्रस्थ, ये किससे संबंधित है? ये आपका संबंधित है मिसाइल पार्क से। किससे? मिसाइल पार्क इसका सही आंसर है। और ये जो अग्निप्रस्थ आपका ये कहां बनाया गया है? ये आईएनएस जो हमारे पास इंडियन नेवल शिप कलिंगा है वहां पे बनाया गया है। और कौन से नेवल बेस पे बनाया गया है? ये हमारे पास विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश जो आपका नेवल बेस है वहां पे बनाया गया है, नौसेना का जब बेस है। देखिए जो आपकी गलवान वैली है ये आपकी कहां पे आपकी लोकेटेड है, कहां स्थित है गलवान घाटी? अभी बहुत सारी न्यूज में थी, इंडिया और चाइना के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ था आर्मीज के बीच में। तो ये आपकी लोकेटेड है लद्दाख में। फ्रेंड्स याद रखना कहां पे है? लद्दाख में है। चलिए फिर हम थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन आपका करते हैं कि इनमें से कौन कौन से जी सेवन जो आपके मेंबर्स हैं उनके आप नाम बताइए। देखिए पहला कनाडा, दूसरा फ्रांस, तीसरा जर्मनी, ये सारे के सारे आपके जी सेवन मेंबर्स हैं। इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above, ऊपर के सभी। चलिए कमेंट करके आप मुझे बताइए कि जी सेवन में और कौन कौन से मेंबर आते हैं इनके अलावा, प्लीज कमेंट में आंसर करिए। उसके बाद आपका एक चरमपंथी समूह है हमारे पास, क्या है? एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप, चरमपंथी समूह बोको हराम, ये आपका कहां का है? ये फ्रेंड्स ये है आपका नाइजीरिया का, याद रखना ये कहां का है? ये आपका नाइजीरिया का है। उसके बाद देखिए एक आपका एक धार्मिक ग्रंथ है फ्रेंड्स, धार्मिक ग्रंथ है यानी कि रिलीजियस स्क्रिप्चर है, सिद्धांत शिखामणि। कौन सा है? सिद्धांत शिखामणि। ये आपका कौन से आपके सेक्ट का धार्मिक ग्रंथ है? ये आपका लिंगायत जो समाज होता है, लिंगायतिज्म या फिर लिंगायत समाज बोलते हैं, उनका एक धार्मिक ग्रंथ है। इस क्वेश्चन में चौंतीसवां क्वेश्चन है आपका, इस क्वेश्चन में पूछा गया कि 22वें एडिशन के अनुसार यानी कि 22वें संस्करण के अनुसार जो आपकी वर्ल्ड लैंग्वेज डाटाबेस है एथनोलॉग है जो, उसमें से जो आपका रिलीज हुआ था आपका मदर लैंग्वेज डे। देखिए मदर लैंग्वेज डे कब पड़ता है आपका? फरवरी में, 21 फरवरी को। आपकी सबसे ज्यादा बोलने वाली लैंग्वेज कौन सी है? ये वर्ल्ड लैंग्वेज डाटाबेस एथनोलॉग के अकॉर्डिंग, यानी कि जो आपका मातृभाषा दिवस 21 फरवरी को जो लॉन्च हुआ था आपका क्या, विश्व भाषा डाटाबेस एथनोलॉग, उसका 22वां संस्करण था, कब? 21 फरवरी को लॉन्च हुआ था। तो उसमें से दुनिया में सर्वाधिक बोली, बोली जाने वाली जो आपकी भाषा है वो कौन सी है? वो है आपकी इंग्लिश। याद रखिए फ्रेंड्स कौन सी है? अंग्रेजी भाषा आपका पहले नंबर पे बोली जाती है, दूसरे नंबर पे आपका मैंडरिन है, तीसरे नंबर पे आपकी आती है हिंदी, और बंगाली जो आती है वो आपके सातवें नंबर पे आती है। याद रखिए पहले पे इंग्लिश, दूसरे पे मैंडरिन, तीसरे पे हिंदी।
अच्छा, अब यहाँ पे क्वेश्चन है आपके लिए, ये जो किली की लैंग्वेज है आपकी, किली की जो भाषा है वो किस फिल्म से संबंधित है? याद रखना बाहुबली से संबंधित है। ये आपकी 2013 में बनाई गई थी, किसने? डॉक्टर मदन कार्के ने बनाई थी बाहुबली मूवी के लिए। याद रखना फ्रेंड्स, किल्की मूवी, किल्की जो आपकी लैंग्वेज है, किल्की जो भाषा है वो आपकी बाहुबली से संबंधित है। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, फिर जो हमारे पास आपका थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, इसमें क्या है आपका जो Khadi and village industries commission है यानी केवीआईसी जो है वो आपकी क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है under the ministry of micro small and medium enterprises, MSME ministry के अंडर है ये। खादी और ग्राम उद्योग आयोग जो है आपका, वो आपका सूक्ष्म लघु और मध्यम आपका उद्यम मंत्रालय के अंडर है। उसके तहत आपका एक क्या है, सांविधिक क्या है, निकाय है, संबंधित निकाय है। इसका सृजन आपका उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, इसका मुख्यालय मुंबई में है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारे पास तीनों की तीनों आपके स्टेटमेंट है यहाँ पे, तीनों की स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर इसलिए क्या हो जाएगा, ए, कि कोई भी गलत नहीं है। उसके बाद आपका एक आपके जो आपके पर्वतरोही हैं, क्या बोलते हैं, पर्वतारोही हैं, वो आपके काम्या कार्तिकेयन, जिन्होंने अर्जेंटीना में जो आपकी माउंटेन है आपकी माउंट अकानगुआ, इस पे चढ़ाई करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की पहले पर्वतारोही बन गई है। ये आपकी कहां से हैं? ये आपका भारत से हैं फ्रेंड्स। कहां से हैं ये आपकी? ये आपके भारत से हैं और मुंबई शहर के रहने वाले हैं। उसके बाद हमारे पास एक डेमोक्रेसी इंडेक्स रिलीज होता है। अगर 2019 डेमोक्रेसी इंडेक्स की बात की जाए तो इसमें आपकी भारत की रैंक क्या थी फ्रेंड्स? भारत की रैंक बताइए। भारत की रैंक उसमें आपकी थी इक्यावनवीं। जो 2018 का हमारे पास डेमोक्रेसी इंडेक्स था उसमें भारत की रैंक आपकी इकतालीसवीं थी। अब भारत 10 स्थान पीछे चला गया है, उसकी रैंक अब इक्यावन भी हो गई है। इस डेमोक्रेसी इंडेक्स में सबसे पहली जो रैंक पे जो आपका कंट्री है वो है आपकी नॉर्वे, और भारत के पीछे फिर आपकी बाद में, भारत के बाद में श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये जो हमारे पास आपके सार्क के नेशंस हैं ये आपके भारत के बाद में आते हैं सारे। जो आपका बाईसवां लॉ कमीशन है फ्रेंड्स, आपका twenty second law commission of India, वो आपकी कौन सी बॉडी है? वो आपकी क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। कौन सी सांविधिक बॉडी है, सांविधिक निकाय है आपका क्या, बाईसवां लॉ कमीशन, बाईसवां लॉ विधि जो आयोग है आपका, वो आपका सांविधिक निकाय है, याद रखना। यहां देखिए फोर्टियथ क्वेश्चन है आपके सामने, इसमें से आपको सही बताना है कि तीनों स्टेटमेंट्स में से कौन कौन सी सही है। पहले देख लेते हैं, लॉकडाउन कैन बी एनफोर्स, जो अभी लॉकडाउन चल रहा है हमारे पास कोरोना महामारी में, वो एनफोर्स कौन कर सकता है उसको? By a collector, chief medical officer in their particular areas under the epidemic disease act. ये याद रखना कौन सा एक्ट है ये, एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897, बिल्कुल सही है। फिर फ्रेंड्स, महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत अभी एक विशेष क्षेत्र में कलेक्टर या फिर मुख्य जो चिकित्सा अधिकारी होते हैं उनके द्वारा आपका लॉकडाउन लागू किया जा सकता है, बिल्कुल सही। This gives them the power to restrict the assembly of five और more people in close quarters. यह जो आपके कलेक्टर आदेश देते हैं कि पांच या पांच से ज्यादा लोग एक जगह पर इकट्ठे इकट्ठे नहीं होंगे, ये उनको कलेक्टर को क्या देता है, इस चीज की शक्ति देता है फ्रेंड्स। ये भी बिल्कुल सही है आपकी। हालांकि अस्पताल, बैंक, एटीएम, किराना स्टोर, सब्जियां और दूध जैसी दुकानें जो आवश्यक सेवाएं हैं आपकी, जो अभी क्या है इमरजेंसी सर्विसेज है, एसेंशियल सर्विसेज है, वो आपकी खुली रहेंगी। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में आपका आंसर है सी, तीनों की तीनों जो आपकी स्टेटमेंट्स है वो बिल्कुल आपकी सही है।
उसके बाद आपका है कि कौन सी कंट्री ने आपका सोशल मोबिलिटी जो आपकी रिपोर्ट आती है, ग्लोबल सोशल मोबिलिटी रिपोर्ट 2020 की है, तो कौन सी कंट्री ने उसमें टॉप किया है? यहाँ पे टॉप किया है आपका डेनमार्क ने। जो नॉर्वे है आपका वो दूसरे स्थान पे है। आंसर क्या है इसका? आंसर है इसका डेनमार्क फर्स्ट पे, नॉर्वे आपका दूसरे स्थान पे है। और जो भारत का इसमें स्थान है वो है आपका छिहत्तरवां, सेवेंटी सिक्स पोजीशन पे आपका इंडिया है। इस क्वेश्चन में भी फोर्टी सेकंड क्वेश्चन में भी हमें बताना है कि कौन सी यहाँ पे सही है आपकी स्टेटमेंट्स। तो यूनियन मिनिस्टर है हमारे पास अर्बन अफेयर्स के लिए, उन्होंने अनाउंस किया है result of Swachh Survekshan league, यानी कि 2020 की जो है आपकी स्वच्छ सर्वेक्षण लीग, उन्होंने आपका ये अनाउंस किया है यहाँ पे for the first and second quarters के लिए। अगर 10 लाख के जो पॉपुलेशन प्लस 10 लाख से जिनमें ज्यादा आपकी पॉपुलेशन की कैटेगरी है, वहां पे आपका स्वच्छ शहर कौन सा आया है? इंदौर आया है। बिल्कुल दोनों स्टेटमेंट आपकी फर्स्ट एंड सेकंड बिल्कुल सही है। और जो आपकी 1 से 10 लाख की जो पॉपुलेशन वाला शहर है आपके, उसमें आपका जमशेदपुर सबसे स्वच्छ आया है। कहां पे है जमशेदपुर? झारखंड में। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपके तीनों के तीनों बिल्कुल स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो गई है और इसका आंसर हो जाता है आपका सी। उसके बाद जो हमारे पास क्वेश्चन तैंतालीसवां है, उसमें देखिए as per recent reports of national family health survey, यानी कि जो आपका राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण चार हुआ है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे कौन सा? फोर, जो कि आपके किसने किया है? Ministry of health and family welfare ने 2015-16 में किया था। उसमें कौन सी जो ऐसी स्टेट है जहां पे आपका सबसे ज्यादा हाईएस्ट परसेंटेज ऑफ माल न्यूट्रिशन है अमोंग वुमन, यानी कि क्या है, महिलाओं में कुपोषण का उच्चतम प्रतिशत रखने वाला राज्य कौन सा है? फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका झारखंड। याद रखिए कौन सा है? झारखंड इसका आंसर है आपका। इसमें आपका पहला झारखंड है, दूसरा आपका बिहार है, तीसरा आपका दादर है, नागर हवेली है, चौथा आपका मध्य प्रदेश है फ्रेंड्स। अब हम चलते हैं आपके चौवालीसवें क्वेश्चन की तरफ। यहां देखिए, निम्नलिखित में से किसका नाम टाइम पत्रिका की the hundred women, the hundred women of the year में आया है, परियोजना में शामिल किया गया है, जिसके तहत दुनिया की 100 शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की गई है, जिन्होंने पिछली शताब्दी में, यानी कि पिछली शताब्दी को परिभाषित किया था। क्या था? परिभाषित किया था। 100 powerful womens who defined the last century, ये आपकी टाइम मैगजीन में ऐसी सूची जारी की गई है। इसके कौन-कौन सी आपकी सूची में है? आपका इंदिरा गांधी और अमृत कौर आपकी इंडिया से दोनों हैं। कौन सी है? इंदिरा गांधी का भी नाम है इसमें टाइम मैगजीन में और अमृत कौर का भी नाम है। याद रखना ए एंड सी दोनों इसके आंसर हैं फ्रेंड्स। इंदिरा गांधी को इन्होंने वुमेन ऑफ द ईयर 1976 यानी कि 1976 के लिए इंदिरा गांधी को चुना है वुमेन ऑफ द ईयर, और अमृत कौर को 1947 के लिए चुना गया है, Amrit Kaur as a women of year for 1947, 1947 के लिए। उसके बाद है आपका जो युक्ति 2.0 पोर्टल है वो किसने लॉन्च किया है? हाल ही में युक्ति 2.0 पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका आंसर है आपका एचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय। और ये मानव संसाधन जो विकास मंत्रालय है उन्होंने ये व्यवसायिक क्षमता वाली प्रौद्योगिकियों को व्यवस्थित रूप से आत्मसात करने में मदद करने के लिए एक पहल संबंधित संबंधित शुरू की है, जो उच्च शिक्षक शिक्षा संस्थानों में उष्मक स्टार्टअप से 2.0 युक्ति जानकारी प्रदान की है फ्रेंड्स।
अभी एक हाल ही में आपकी शुरू की गई मेगा ऑनलाइन चुनौती, जिसका नाम क्या है? समाधान। या क्या है ये आपका मेगा ऑनलाइन चैलेंज समाधान इज़ टू फाइट, किससे लड़ने के लिए है आपका? फ्रेंड्स ये है आपका, इनमें से कोई भी नहीं है, करप्शन, साइबर फ्रॉड, क्लाइमेट, इनमें किसी से भी लड़ने के लिए नहीं है। इसका आंसर होगा आपका डी, नन। ये है आपका कोविड 19 से लड़ने के लिए, कोरोना 19 से आपका जो आपका कोविड 19 चल रहा है, कोरोना चल रहा है आपका, उससे लड़ने के लिए आपका बनाया गया है। यहाँ पे इन्होंने इनोवेटर्स को कॉल किया है, रिसर्च करिए आप, आप समझाइए लोगों को, एडुकेटर्स को और स्टार्टअप्स को। कहा गया है कि आप ऐसा कुछ कीजिए जिससे हम किसके किससे लड़ पाए, आपके कोविड 19 से लड़ पाए। फ्रेंड्स फिर है आपका सैंतालीसवां क्वेश्चन, इसमें हमें स्टेटमेंट्स देखनी है कि कौन कौन सी सही है आपकी। हाइड्रोक्लोरोक्विनिन ये आपकी क्या है, एंटी मलेरियल ड्रग है जो कि आपकी ट्रीटमेंट में यूज की जा रही है किसको, auto immune disease such as rheumatoid arthritis. ये जो आपकी हाइड्रोक्लोरोक्विनिन है ये आपकी मलेरिया रोधी दवा है जिसका उपयोग स्व प्रतिरक्षित रोग जैसे कि रूमेटाइड गठिया के उपचार में भी किया जाता है। बिल्कुल सही है आपका। फिर उसके बाद हाइड्रोक्लोरोक्विनिन की वजह से कोलकाता स्थित Bengal chemicals and pharmaceuticals limited चर्चा का विषय बना। यह भी बिल्कुल सही है, जो कि सार्वजनिक क्षेत्र की एकमात्र इकाई है जो भारत में इस मलेरिया रोधी दवा का निर्माण करती है। क्या है, एकमात्र इकाई है ये फ्रेंड्स, ये वाली कंपनी आपकी कौन सी, Kolkata based Bengal chemicals and pharmaceuticals limited. ये आपकी ओनली पब्लिक सेक्टर यूनिट है, याद रखना, ये बिल्कुल सही है, जो कि आपकी एंटी मलेरियल ड्रग को बनाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, क्योंकि दोनों की दोनों आपकी स्टेटमेंट्स क्या हैं, सही हैं। उसके बाद आता है करुणा प्लेटफॉर्म, किसके लिए आप, किससे आपका जुड़ा हुआ है, करुणा प्लेटफॉर्म किससे संबंधित है। इसका जो आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका कोविड 19। क्या है आपका आंसर इसका, कोविड 19। करुणा का मतलब होता है, ये इसकी जो फुल फॉर्म है वो है आपकी civil services association reach to support in natural disasters. इन्होंने कोविड 19 को एक नेचुरल डिजास्टर माना है और इससे आपके जो आईएएस और आईपीएस सहित केंद्रीय सिविल सेवा के अधिकारी हैं वो प्रतिनिधित्व करेंगे, करने वाले संघों ने कोरोना वायरस से लड़ने में सरकार के प्रयासों का समर्थन करने और पूरा करने के लिए एक ये आपकी पहल स्टार्ट की गई है जिसका नाम है आपका कोरोना वायर करुणा। और ये इसमें फ्रेंड्स आपके सिविल सर्वेंट जो आपके सिविल सेवा अधिकारी हैं वो इंडस्ट्री के जो आपके लीडर्स हैं, एनजीओ के बंदे और आपके आईटी प्रोफेशनल्स, ये सारे इसमें आपके मिलके काम करेंगे कोविड 19 से लड़ने के लिए। उसके बाद है आपके पास उनचासवां क्वेश्चन, ये क्या कहता है, ये कहता है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी राजधानी में 21 क्षेत्रों में पहचाने गए 21 स्थानों पर कोविड 19 के खिलाफ ऑपरेशन शील्ड चलाया था। बताइए ऐसा कौन सा ऑपरेशन शील्ड किसने चलाया था, किसके अगेंस्ट, कोविड 19 के अगेंस्ट ग्यारह लोग इक्कीस लोकेशंस पे। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसा कौन सा स्टेट है आपका, ऐसे ये इसका आंसर है आपका डी, दिल्ली। क्या है होगा इसका आंसर, इसका आंसर होगा आपका दिल्ली। उसके बाद आपका जो ये आपका ट्रू नेट टेस्ट है, ये ट्रू नेट टेस्ट किससे आपका रिलेटेड है, तो ये है आपका ट्यूबरक्लोसिस से रिलेटेड। ट्रू नेट जो परीक्षण है आपका वो आपका क्षय रोग से संबंधित है।
उसके बाद आपका क्वेश्चन है कि जो एक आपका वायरस है, क्या Yada Yada virus, Yada Yada virus कौन ट्रांसमिट करता है, मुख्य रूप से किसके द्वारा संचारित होता है? फ्रेंड्स ये है आपके मॉस्किटोज। आंसर क्या होगा इसका? मच्छर। उसके बाद आता है आपका बावनवा क्वेश्चन फ्रेंड्स, सुनिए, ये जो आईको आईसीओएस डीटा यूएस 2020 सम्मेलन है, ये किसके द्वारा आयोजित किया गया है? आईकोस डीटा यूएस 2020 कॉन्फ्रेंस ये आपका किसके द्वारा आयोजित की गई है? ये फ्रेंड्स आपका, ये आपका ministry of AYUSH plus WHO World Health Organization, ये दोनों के द्वारा आपका आयोजित की गई है। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, आयुष मंत्रालय प्लस WHO दोनों के द्वारा। आंसर क्या है इसका? सी है। ये फ्रेंड्स ये क्या था आपकी, आपकी दो दिन की कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी, किस पे? Standardization of diagnosis and terminologies in Ayurveda, Unani, Siddha systems of जो मेडिसिन है हमारे पास, ये आपकी कहां पे हुई थी? 2020 में न्यू दिल्ली में हुई थी। और इसको हमारे यहाँ पे इसको दिल्ली डिक्लेरेशन भी बोला जाता है। ये दिल्ली डिक्लेरेशन किस पे हुई थी? On collection and classification of traditional medicine diagnostic data की जो आपकी ट्रेडिशनल मेडिसिन है, जैसे आपकी आपकी यूनानी हो गई, सिद्धा हो गई, आयुर्वेदिक हो गई, इनके ऊपर हम कलेक्ट करेंगे डाटा, क्लासीफाई करेंगे। क्या जो डायग्नोस्टिक डाटा है वो हम कलेक्ट और क्लासीफाई करेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड बी। उसके बाद हमारे पास कि आपके पूरे विश्व का ऐसा कौन सा देश है जो कि आपका United Nations World Happiness Report जो कि 2020 की है, उसके अकॉर्डिंग सबसे खुश देश कौन सा है फ्रेंड्स हमारे पास? वो सबसे खुश देश है हमारे पास फिनलैंड। आंसर क्या हो जाएगा? डी, फिनलैंड। ये आपका लगातार तीसरे साल सबसे खुश देश रहा है। फिर उसके बाद आपका एक और पोर्टल आया जो कि आपकी इंडियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, ये आपका स्ट्रैंडेड इन इंडिया, यानी कि स्ट्रैंडेड इन इंडिया जो इंडिया में फंस गए हैं, आपका मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने, किसने लॉन्च किया है? मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने, पर्यटन मंत्रालय ने। ये उन आपके फॉरेन टूरिस्ट के लिए लॉन्च किया गया है जो आपका कोविड नाइनटीन की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से इंडिया में फंस गए हैं, उनको, उनको अपने देश वापस भेजना है, उस वजह से आपका लॉन्च किया गया था। उसके बाद फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन है कि 2019 अनुमानित वैश्विक परमाणु परमाणु वॉरहेड के अनुसार निम्नलिखित में से किस देश में परमाणु वॉरहेड की संख्या सबसे अधिक है? कि जो आपके न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, न्यूक्लियर वॉरहेड्स वेपन्स हैं आपके, वो आपके 2000 आपका 2019-2020 में एस्टिमेट किया गया था एक न्यूक्लियर वॉरहेड इन्वेंट्रीज, उसके अकॉर्डिंग न्यूक्लियर जो वॉरहेड्स हैं कौन सी कंट्री के पास सबसे ज्यादा है? इसका आंसर होगा आपका क्या? रशिया, रूस। रशिया के पास सबसे ज्यादा है। दूसरे नंबर पे जो है वो आपकी अमेरिका है। रशिया के पास आपके 6490 है, अमेरिका के पास आपके 6100 आपके पिचासी हैं। फिर उसके बाद आपकी जो कंट्री आती है तीसरे नंबर पे वो आपकी आती है फ्रांस, फ्रांस के पास 300 और इंडिया के पास 140, पाकिस्तान के पास इंडिया से ज्यादा है फ्रेंड्स, 160 है पाकिस्तान के पास। फिर उसके बाद आता है कि हेनली जो पासपोर्ट इंडेक्स होता है हमारे पास, क्या है? हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में आपकी किस कंट्री ने टॉप किया है? तो इसका आंसर है आपका ए, जापान। किसने? जापान।
और जो इंडिया का इसमें आपकी रैंकिंग है, वो आपकी 2020 में आपकी चौरासीवें स्थान पे रहा है। किसमें फ्रेंड्स? 2020 में आपके चौरासीवें स्थान पे रहा है इंडिया। टॉप किसने किया है? जापान पे टॉप किया है। और यहाँ देखते हैं कि प्रायर वीजा के पहले मतलब वीजा ना मिल, कि आपके वहाँ आपको किसी कंट्री का वीजा नहीं मिला और आप उस कंट्री में जा सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये आपको रैंकिंग दी जाती है यहाँ पे पासपोर्ट के अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पे देखिए फिफ्टी सेवंथ आपका क्वेश्चन है, ये कहता है कि जो third level high level global conference हुई थी रोड सेफ्टी पे for achieving global goals in 2030, ये कहां हुई थी आपकी फ्रेंड्स? ये हुई थी आपकी स्टॉकहोम में। ग्लोबल गोल्स 2030 के लिए सड़क सुरक्षा पर तीसरा उच्च स्तरीय वैश्विक सम्मेलन कहां आयोजित हुआ था? ये आपका स्टॉकहोम में हुआ था फ्रेंड्स। उसके बाद आपका क्वेश्चन है फिफ्टी एट्थ, ये क्वेश्चन कहता है कि जो ऑपरेशन वनीला है वो किसने लॉन्च किया था? ऑपरेशन वनीला आपका इंडियन नेवी ने लॉन्च किया था फ्रेंड्स। किसने लॉन्च किया था? भारतीय नौसेना ने लॉन्च किया था। आपका एक मेडागास्कर नाम का एक आइलैंड है, मेडागास्कर में क्या हुआ था, एक साइक्लोन डियाने, साइक्लोन डियाने आया था, उसकी वजह से बहुत तबाही हो गई थी आपके मेडागास्कर में। तो वहां के जो आपके लोग हैं उनको असिस्टेंट प्रोवाइड किया था इंडियन नेवी ने। यहाँ के इंडियन नेवी का जो आपका शिप है, जहाज, वहां गया था, वहां पे उन्होंने मेडिकल कैंप लगाए थे, उनको पानी दिया था, खाने का सामान दिया था और नेसेसरी जो रिलीफ मटेरियल्स होता है वो सब उन्होंने इस ऑपरेशन वेनिला के अंडर प्रोवाइड किया था। उसके बाद है आपका 59 का आपका क्वेश्चन कि कौन सी वो दो कंट्रीज है जिन्होंने जॉइंटली अभी आपका इनॉग्रेट किया है। First Mahatma Gandhi international convention centre MGICC, जो कि आपका अफ्रीका में बना है, to honour in to honour the memory of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi की स्मृति को सम्मानित करने के लिए अफ्रीका में किन किस दो देशों ने संयुक्त रूप से अफ्रीका में स्थापित पहले महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया है? इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका इंडिया एंड नाइजर। क्या है? India and Niger. देखिए इसमें आपको जो इनकरेक्ट, ये देखिए आपके मिलान है, ये गलत मिलान चुनना है। क्या चुनना है? इनकरेक्ट मैच चुनना है। पहला Indradhanush United Kingdom and India के बीच में, ये आपकी क्या है? ये फ्रेंड्स आपकी मिलिट्री एक्सरसाइजेज है। इंद्रधनुष इंडिया यूनाइटेड किंगडम और इंडिया के बीच में बिल्कुल सही है। संप्रीति आपकी इंडिया और बांग्लादेश में बिल्कुल सही है। अजय वॉरियर जो आपकी मिलिट्री आपकी एक्सरसाइज है इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच में बिल्कुल सही है। आपका गलत है डी सी गार्जियंस, ये आपकी चाइना और रशिया के बीच में नहीं है फ्रेंड्स, ये आपकी किसके बीच में? चाइना और पाकिस्तान के बीच में है। कौन सा गलत है? सी गार्जियंस, ये आपकी चाइना और पाकिस्तान के बीच में है। उसके बाद आपकी इनमें से कौन सी जो आपकी कंट्रीज हैं, कौन से जो आपके देश हैं, वो किसके मेंबर्स हैं? आपके कॉमनवेल्थ ऑफ कॉमनवेल्थ के मेंबर्स हैं, कॉमनवेल्थ नेशंस के मेंबर्स हैं। निम्नलिखित में से कौन कौन से देश राष्ट्रमंडल के सदस्य हैं, राष्ट्रमंडल देशों के सदस्य हैं? तो इसमें आपका आंसर क्या होगा? इंडिया, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान, ये सारे के सारे देश आपके किसमें हैं? आपके कॉमनवेल्थ नेशंस हैं आपके। इसका आंसर हो जाएगा ऊपर के सभी, ऑल ऑफ द अबव. फिर है फ्रेंड्स आपके की जो आपके सबसे ज्यादा इंडियंस है, सर्वाधिक जो आपके भारतीय है वो किस देश में रह रहे हैं? इसके अकॉर्डिंग जो आपका आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका यूएई, संयुक्त अरब अमीरात में आपके सबसे ज्यादा भारतीय रह रहे हैं। पूरे जो हमारे पास पूरे विश्व में जो भारतीय आपके रह रहे हैं वो आपके एक पॉइंट छत्तीस करोड़, यानी कि एक करोड़ छत्तीस लाख भारतीय आपके रह रहे हैं। सबसे ज़्यादा चौंतीस लाख बीस हज़ार जो भारतीय हैं, वो आप कहाँ रह रहे हैं? यूएई में रह रहे हैं। उसके बाद हमारे पास तिरसठवां क्वेश्चन है, यहाँ पूछा गया है कि कौन सा देश अब भारतीय, बांग्लादेशी और मालदीव जो पर्यटक हैं आपके, इन देशों से, इन तीन देशों से घूमने जाते हैं जो आपके, कौन से देश में वहाँ पे क्या लगाया गया है? सतत विकास शुल्क लगाया गया यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ़ी लगाई गई है कौन सी कंट्री के द्वारा? ये कंट्री है आपकी भूटान। फ्रेंड्स, भूटान ने आपकी करीब बारह सौ रुपए की क्या लगाई गई है आपकी सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ़ी लगाई गई है। अगर कोई यहाँ से पर्यटक आपका जाता है भारत से, बांग्लादेश या मालदीव से, तो उसको पर्यटन के लिए कितना देना पड़ेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ़ी? उसको सतत विकास शुल्क आपको बारह सौ रुपए का देना पड़ेगा। उसके बाद आपका एक क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि ब्लू डॉट नेटवर्क बीडीएन विदेशों में निवेश कर, करने हेतु निजी पूंजी जुटाने के लक्ष्य के साथ वित्तीय पारदर्शिता, पर्यावरणीय स्थिरता और आर्थिक विकास पर प्रभाव के उपायों पर दुनिया भर में बुनियादी ढांचा विकास परियोजनाओं के मूल्यांकन और प्रमाणन प्रदान करने वाली एक बहुहितकारक पहल है। इसका सृजन किस के द्वारा किया गया है? ये आपकी जो पहल है ये आपकी किसने बनाई है? It is formed by which states friends? United States, Japan and Australia. इसका आंसर होगा आपका डी। ये आपका आपका यूनाइटेड स्टेट्स ने बनाया, जापान ने और ऑस्ट्रेलिया ने, सभी ने ये पहल की है आपका। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा डी। ये जो आपकी वाईएस मलिक कमेटी है फ्रेंड्स, वाईएस मलिक समिति, यानी कि वाईएस मलिक कमेटी किससे रिलेटेड है आपका, किससे संबंधित है? ये है आपका हाईवे से संबंधित। याद रखना फ्रेंड्स, हाईवेज, नेशनल हाईवे से संबंधित है आपका। फ्रेंड्स उसके बाद एक आपका फुली एसेसेबल रूट है। ये आपका फुली एसेसेबल रूट आपका किसने इंट्रोड्यूस किया है, यानी कि किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये आपका भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के द्वारा आपका शुरू किया गया है। इसमें भारतीय आरबीआई ने क्या कहा है, इसमें इसके द्वारा जो एफएआर आपका फुली एसेसेबल रूट है, ये आपका जो आपके एनआरआई होते हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियंस, वो भी अब बिना किसी लिमिट के, बिना किसी सीलिंग के कितना भी अमाउंट, कितना भी पैसा आपका कुछ स्पेसिफाइड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में आपका क्या कर पाएंगे, निवेश कर पाएंगे। और ये कब से हुआ है ऐसा? 1 अप्रैल 2020 से ऐसा आरबीआई ने करा है। अब आपका क्वेश्चन है सिक्सटी सेवंथ, इसमें आपका 2020 की जो ह्यूरन ग्लोबल रिच लिस्ट है उसमें आपकी सबसे जो रिचेस्ट सिटी है वो कौन सी है पूरे विश्व में? ह्यूरन ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार पूरे विश्व में सर्वाधिक समृद्ध शहर कौन सा है? फ्रेंड्स ये है आपका चाइना का बीजिंग। कौन सा है? चाइना का बीजिंग, याद रखना। उसके बाद फिर जो हमारे पास 2020 की अभी कौन सी ह्यूरॉन ग्लोबल रिच लिस्ट हमारे पास आपकी लॉन्च हुई थी, उसके अनुसार सबसे ज्यादा अरबपतियों वाला देश कौन सा है फ्रेंड्स? वो है आपका चीन। कौन सा है? चाइना। देखिए जो आपके सबसे ज्यादा जो अमीर आपके इंसान है पूरे विश्व में वो आपके जेफ बेजोस, 140 बिलियन डॉलर है उनके पास, अमेजॉन के मालिक है ये। दूसरे हैं आपके बर्नार्ड आर्नोल्ट। तीसरे नंबर पे आते हैं आपके बिल गेट्स फ्रेंड्स। तीसरे नंबर पे कौन है आपके? बिल गेट्स। फर्स्ट पे आपके जेफ बेजोस। और जो सबसे ज्यादा अरबपति हैं आपके, वो सबसे ज्यादा आपके चाइना में है, दूसरे नंबर पे आपके यूएसए में, तीसरे नंबर देखिए इंडिया का नंबर आता है फ्रेंड्स, क्या है तीसरे नंबर पे किसका है? इंडिया में सबसे ज्यादा अरबपति है।
उसके बाद ये आपकी जो जी श्रीनिवास कमेटी है, ये किसके लिए बनाई गई है आपकी? जी श्रीनिवास कमेटी आपकी इंश्योरेंस सेक्टर की है। किसकी है? इंश्योरेंस सेक्टर की, बीमा सेक्टर में याद रखना फ्रेंड्स। ये आपकी किसने डेवलप की है? Insurance regulatory and development authority of India ने आपकी एक नौ मेंबर की आपकी समिति बनाई है, किसके? जी श्रीनिवासन की चेयरमैनशिप के अंडर। और वो आपकी किस पे आपके पढ़ेंगी, वो आपकी क्या, आपकी समिति क्या काम करेगी? ये आपकी जो आपकी हेल्थ बेस्ड पॉलिसीज होती है ना, जो हेल्थ बेस्ड इंश्योरेंस होती है, इनमें देखेंगी कि इनमें क्या कमियाँ हैं, इनके ऊपर अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगी। उसके बाद आपका वर्ल्ड स्टील जो एसोसिएशन का डाटा है, उसके अकॉर्डिंग कौन सी कंट्री आपकी second largest steel producer of crude steel बन गई आफ्टर चाइना इन 2008, वो है आपकी इंडिया फ्रेंड्स। ये इंडिया ने आपकी अब इंडिया स्टील के प्रोडक्शन में क्या हो गया, क्रूड स्टील के प्रोडक्शन में सेकंड नंबर पे आ गया, फर्स्ट पे चाइना है। और इंडिया ने आपके 2018 में जापान को पीछे छोड़ा, पहले जापान सेकंड पे था, अब कहां कौन आ गया है, इंडिया आपका सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बन गया, किसमें, क्रूड स्टील में। किसमें फ्रेंड्स, क्रूड स्टील में बन गया इंडिया, जापान को पीछे छोड़ दिया है और इंडिया अब सेकंड नंबर पे आ गया आफ्टर चाइना। अब ये देखिए एक इंटरनेशनल आपका आईपी इंडेक्स है, इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स 2020 में कौन सी कंट्री ने आपका टॉप किया है, इसका आंसर है आपका यूएसए, यानी कि अमेरिका ने यहाँ पे आपका टॉप किया है। और जो भारत की यहाँ पे रैंक है वो आपकी आई है फ्रेंड चालीसवीं, भारत की रैंक फोर्टी है आउट ऑफ 53 कंट्रीज। ये आपके तिरपन देशों में से भारत की जो रैंक है वो आपकी चालीसवीं है फ्रेंड्स, याद रखना। और जो इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स है ये कौन रिलीज करता है, ये आपका ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर यानी कि जीआईपीसी आपका लॉन्च करता है ये। फ्रेंड्स ये जो आपकी इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स है ये आपका मैंने बताया जीआईपीसी से आपका रिलीज किया जाता है। और ये आपका यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो कि टॉप अमेरिकन इंडस्ट्री बॉडी है, ये इसको रिलीज करती है। कौन? ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर। किसकी है ये आपकी? ये आपकी एक यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एक बॉडी है, ठीक है फ्रेंड्स, उस जिसमें इंडिया को फोर्टियथ रैंक दिया गया है। कितनी? 53 कंट्रीज में से इसमें आपके ग्लोबल आईपी इंडेक्स में आपका ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर, ये क्या होता है आपका, ये इनोवेशन पॉलिसी होती है आपकी, तो यहाँ पे इंडिया को फोर्टियथ रैंक मिली है। अच्छा, अब इंडिया में कौन सी ऐसी स्टेट है जो कि आपकी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है किन्नू का, जो आपके संतरे के जैसे होते हैं ना, आपके ऑरेंज कलर के फ्रूट होता है किन्नू, उसका कौन है आपका फ्रेंड्स? उसका आंसर है आपका सी, जो है आपका पंजाब। कौन सा है? पंजाब में आपकी सबसे ज्यादा किन्नू का उत्पादन होता है। उसके बाद फिर आपका जो मनी ऐप है ये किसने लॉन्च की है? ये आपकी आरबीआई ने लॉन्च किया है। याद रखना मनी ऐप किसके द्वारा लॉन्च की है? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा मनी ऐप आपकी लॉन्च की गई है। इसका जो आपका फुल फॉर्म है वो है मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर, यानी कि ये आपके जो आपके लोग आपके आंखों से देख नहीं पाते, विजुअली चैलेंज्ड जो पीपल होते हैं, वो आपकी करेंसी, जो नोट की करेंसी होती है, नोट होते हैं रुपए, उनको समझ नहीं पाते कि वो नकली है या असली है। ये उन अंधे लोगों को जो आंखों से देख नहीं पाते उनको हेल्प करेगी समझने में कि ये जो आपके करेंसी के नोट्स, नोट्स हैं, आपकी करेंसी है ये आपकी असली है या फेक है या नकली है। देखिए फ्रेंड्स, फिर उसके बाद ये आपका आता है पूर्वोदय। पूर्वोदय किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? ये आपका पूर्वोदय जो है ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ स्टील ने लॉन्च किया है पूर्वोदय। पूर्वोदय से आपको समझ में आ रहा होगा पूरब यानी कि ईस्ट, ये आपका जो ईस्ट की जो स्टेट्स हैं ये आपका लॉन्च किया गया है। वहां पे हम ईस्टर्न रीजन में जो ईस्ट वाली जो स्टेट्स हैं वहां पे हम इंटीग्रेटेड स्टील हब बनाएंगे और वहां पे इस चीज की हम डेवलपमेंट करेंगे। और यहाँ पे जो पांच स्टेट्स इसमें जो आती हैं आपकी स्टील हब जहां पे बनाया जाएगा वो उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल एंड आपका नॉर्दर्न आंध्र प्रदेश इसमें लिया गया है। ये पांच स्टेट्स हैं, याद रखिएगा। उसके बाद है सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, इन्होंने कहा कि according to state energy efficiency index 2019, इसमें से आप सही स्टेटमेंट चुनिए, करेक्ट स्टेटमेंट चुनिए। तो टॉप परफॉर्मिंग स्टेट रही है आपके एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2019 में, आपकी हरियाणा है सबसे ऊपर, केरला दूसरे पे, कर्नाटका तीसरे पे, ये आपकी अचीवर कैटेगरी में है और कोई भी ऐसी स्टेट नहीं है जो आपकी फ्रंट रनर कैटेगरी में आई हो। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है फ्रेंड्स। मणिपुर, जम्मू कश्मीर और झारखंड एंड राजस्थान ये आपके बिल्कुल क्या है, आपके वर्स्ट स्टेट है, इन्होंने बहुत बेकार परफॉर्म किया है, ये भी बिल्कुल सही है आपका। और जो इंडेक्स है आपका स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स, ये आपका किसने डेवलप किया? ये ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने डेवलप किया है। किसके साथ मिलके? एनर्जी एफिशिएंट इकोनॉमी के साथ मिलके, यानी कि आपका alliance for an energy efficient economy, ऐसा इंडेक्स आपका पहली बार लॉन्च हुआ था 2018 में। और ये आपकी तीनों की तीनों स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी फ्रेंड्स। रक्षा ऊर्जा दक्षता सूचकांक बोलते हैं इसको, राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2018-19 में सबसे टॉप पे Haryana, then Kerala and then आपका कर्नाटका रहा। ये आपकी अचीवर स्टेट्स में रही, कोई भी स्टेट ऐसी नहीं थी जो आपकी फ्रंट रनर में रही हो। मणिपुर, जम्मू कश्मीर, झारखंड, राजस्थान, इन्होंने आपका सबसे खराब प्रदर्शन किया। और फिर ये आपका एनर्जी एफिशिएंट इकोनॉमी, ये आपका क्या है, आपका ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने लॉन्च किया। किसके द्वारा? अलायंस किसके साथ मिलके? Energy efficient economy, A triple E जिसको हम बोलते हैं, alliance for energy efficient economy, उसके साथ मिलके 2018 में सबसे पहले लॉन्च किया गया था। तीनों की तीनों स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे सही है। फिर देखते हैं हम आपका क्वेश्चन नंबर 76 कि हु हैज लॉन्च, किसने लॉन्च किया क्या? Resident, residential builder finance with buyers guarantee, RBGG किसने लॉन्च किया है, जो कि आपके to give a push to residential sales, यानी कि जो आपके रहने वाले घर होते हैं जो वो आपके ताकि बिके और लोन ले सके लोग उनके लिए। किसने लॉन्च किया है आपका? ये लॉन्च किया है आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। आवासीय बिक्री को गति देने के लिए क्रेता क्रेता गारंटी के साथ आवासीय बिल्डर विथ आरबीजीजी योज योजना किसने शुरू की है? ये आपका भारतीय स्टेट बैंक ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने स्टार्ट किया है। उसके बाद जो आपका तीन दिन का तीन दिवसीय नागरिक उड्डयन व्यवसाय प्रदर्शनी या फिर हमें उसे एयर शो कहते हैं, विंग्स इंडिया 2020 जिसका नाम था, वो कहां पे आयोजित किया गया है फ्रेंड्स? वो आपका आयोजित किया गया है हैदराबाद में। याद रखना कहां है आयोजित किया गया एग्जीबिशन, जो सिविल एविएशन बिजनेस एग्जीबिशन था और एयर शो था 2020 2020 का, वो कहां पे हुआ है आपका? वो हुआ है आपका हैदराबाद में। उसके बाद फिर हमारा सेवेंटी क्वेश्चन है कि H R M S app किसने डेवलप की है, अभी किसने लॉन्च की है रिसेंटली? ये आपका जो लॉन्च किया गया है ये रेलवे रोड, रेलवे बोर्ड के द्वारा आपका लॉन्च किया गया। किससे? रेलवे बोर्ड ने H R M S app launch की है फ्रेंड्स। और ये H R M S app की वजह से हम क्या करेंगे, जो भी आपके भारतीय रेलवे के जितने भी कर्मचारी है वो अपनी सेवा के संबंधित डाटा यहाँ पे देख पाएंगे और किसी भी बदलाव, अगर उनको कुछ बदलाव करना है इसमें, तो उसके लिए प्रशासन से संपर्क ये इस ऐप के थ्रू आपका कर पाएंगे। उसके बाद आपका सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे market intelligence and early warning system M I E W S, ये जो वेब पोर्टल है आपका, ये लॉन्च किया गया है रियल टाइम मॉनिटरिंग के लिए। किसके प्राइसेस की रियल टाइम मॉनिटरिंग करेगा? टमाटो, ओनियन एंड पटेटो। फिर उसके बाद market intelligence and early warning system, ये वेब पोर्टल किसकी कीमतों का वास्तविक समय में निगरानी के लिए शुरू किया गया है? टमाटर, प्याज, आलू, ये तीनों की तीनों इसमें आपके आंसर हैं और आपका आंसर हो जाएगा डी, ऊपर के सभी। फिर उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ जो हमारे पास होम अफेयर्स है, उन्होंने एक scheme I four C launch की है 2018 से 2020 के लिए। वो किसको कम करने पे एम करती है फ्रेंड्स? Cyber crime. आंसर क्या है इसका? साइबर क्राइम, यानी कि आई फोर सी योजना जो कि दो हज़ार अठारह अठारह से लेकर बीस तक की अवधि के लिए गृह मंत्रालय द्वारा जारी की गई है, इससे इसका उद्देश्य जो है वो किससे निपटने का था? वो आपका साइबर अपराध से निपटने का था। देखिए एटी फर्स्ट क्वेश्चन आता है, एक आपके जो कैंपेन चलाया गया है किल कोरोना, यानी कि किल कोरोना जो अभियान हाल ही में कौन सी स्टेट के द्वारा आपका चलाया गया है, ये बताइए फ्रेंड्स। ये आपका मध्य प्रदेश के द्वारा चला गया है। मध्य प्रदेश कौन सा है? इसमें आंसर क्या होगा आपका? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सोयाबीन कौन है? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सोयाबीन कौन है? मध्य प्रदेश है। तो ये किल कोरोना कैंपेन आपका मध्य प्रदेश से चलाया गया है और ये आपका जो है आपका सोयाबीन का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वो भी मध्य प्रदेश, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। वीट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर मुझे बताइए उत्तर प्रदेश का, और जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है आपके राइस का हमारी कौन सी स्टेट है वो मुझे आप कमेंट करके आंसर में बताइए फ्रेंड्स। उसके बाद हम देखते हैं जो इंडिया का फर्स्ट लिचन पार्क है as a research centre with over 150 lichen species, ये कौन सी स्टेट ने आपका डेवलप किया है? ये आपका डेवलप किया है उत्तराखंड ने। 150 से अधिक लाइकेन प्रजातियों के अनुसंधान केंद्र के रूप में भारत का पहला लाइकेन पार्क कहां विकसित किया गया है? याद रखना फ्रेंड्स, उत्तराखंड में। ओके, अब यहां देखिए 83 क्वेश्चन है हमारे पास, अवैध रूप से किए जाने वाले वन्यजीव व्यापार की पर पहली रिपोर्ट जो कि मनी लॉन्ड्रिंग और अवैध वन्यजीव व्यापार के नाम से है, उसका शीर्षक के द्वारा, शीर्षक से किसके द्वारा जारी की गई है? फ्रेंड्स ये आपकी यहाँ पे जारी की है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने। किससे? ये जो money laundering and illegal wild life trade, ये जो आपकी यहाँ पे रिपोर्ट है एक, ये किसने रिलीज की है? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने रिलीज की है फ्रेंड्स। किसने? वित्तीय कार्रवाई कार्य बल ने, याद रखना वित्तीय कार्रवाई कार्य बल ने।
उसके बाद आपका एटी फोर्थ क्वेश्चन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लगभग तेरह हज़ार micro small and medium enterprises यानी कि एमएसएमई इंडस्ट्रीज के लिए एक हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के साथ ऑनलाइन सहायता पहल एट वन क्लिक, क्या नाम है उस ऑनलाइन सहायता पहल का? एट वन क्लिक शुरू की गई है। आंसर है इसका इनमें से कोई नहीं है फ्रेंड्स। इसका आंसर क्या है एटी फोर्थ का? इसका आंसर है गुजरात। याद रखना क्या है आंसर इसका? Answer is Gujarat. उसके बाद चलते हैं हम एटी फिफ्थ क्वेश्चन पे कि किस राज्य की सरकार ने उनचास सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों इकाइयों को भारत का पहला समुद्र क्लस्टर स्थापित करने के लिए भूमि आवंटन की है? ऐसा कौन सा राज्य है फ्रेंड्स आपका? ये आपका हो जाएगा क्षेत्रफल से हिसाब से सबसे छोटा राज्य, और भारत का जो आपका सबसे छोटा राज्य है फ्रेंड्स वो है आपका गोवा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Smallest state of India by area. उसके बाद आपका क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा राज्य है जिसने कोविड उन्नीस महामारी के कारण लॉकडाउन के दौरान छात्रों का शैक्षणिक नियमितता नियमितता बनाए रखने के लिए एक आभासी मंच पर हमारा घर हमारा विद्यालय योजना शुरू की गई है? ऐसा राज्य है आपका कौन? मध्य प्रदेश। फ्रेंड्स याद रखना कौन है? मध्य प्रदेश। हमारा घर हमारा विद्यालय जो स्कीम आपका कोविड नाइनटीन से फाइट करने के लिए, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं उनकी एजुकेशन में कोई फर्क ना पड़े, वो है आप ऐसा किसने लॉन्च किया है? वो आपका मध्य प्रदेश ने लॉन्च किया है। किस खिलाड़ी को बल्लेबाजी और क्षेत्र रक्षण यानी कि फील्डिंग और बैट्स, बैटिंग के लिए उनके योगदान के लिए विजडन द्वारा 21वीं शताब्दी का भारत का सबसे मूल्यवान खिलाड़ी घोषित किया है? फ्रेंड्स ये देखिए, ये आंसर है डी, ना तेंदुलकर है, ना अजय जडेजा है, ना वीरेंद्र सहवाग है। इसका आंसर है आपका रविंद्र जडेजा। क्या है इसका आंसर? रविंद्र जडेजा। उसके बाद ऐसा कौन सा पहला अफ्रीकन देश है जिसने जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन में, यानी कि आपका यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन और क्लाइमेट चेंज में और को और जंगल की कटाई से उत्सर्जन कम करने के परिणामों को प्रस्तुत किया है? ऐसा है आपका पहला देश अफ्रीका का युगांडा। क्या है इसका आंसर? आपका युगांडा है फ्रेंड्स, याद रखना। उसके बाद फिर ई किसान ऐप आती है हमारे पास। तो ई किसान ऐप है आपके फार्मर्स के लिए डेवलप की गई है इन इंडिया। वो आपकी किसने लॉन्च की है? ये जो आपकी ऐप है फ्रेंड्स, ये आपकी लॉन्च की है आपकी एचडीएफसी बैंक ने। याद रखना एचडीएफसी बैंक ने वाली आपकी ई किसान धन जो ऐप है वो आपकी एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च की है। उसके बाद एक किताब है आपका फ्यूचर ऑफ हायर एजुकेशन। देखिए फ्यूचर ऑफ हायर एजुकेशन, इसका ऑथर यानी कि इस किताब के लेखक को आपसे पूछा गया है। इसका आंसर है आपका वी पटाभी राम। क्या है? डी वी पटाभी राम। फ्रेंड्स याद रखना डी ऑप्शन है वी पटाभी राम। देखिए अब ये आपका किसने लॉन्च किया है? अब virtual classroom aid mobile master ji, ठीक है, एक classroom to home teaching setup, यानी कि क्लासरूम से आपको डायरेक्ट घर पे पढ़ाया जाएगा, जो कि एनेबल करता है आपको स्टूडेंट्स को रिकॉर्ड टीचर्स को, जिससे कि आपके स्टूडेंट्स जो है घर पे बैठे बैठे आपके टीचर्स का जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं वो आपके सुन पाएंगे फोन के द्वारा। ये आपका किसने स्टार्ट किया है फ्रेंड्स? आपका ये आपका स्टार्ट किया है आईआईटी कानपुर ने। क्या है इसका आंसर? आईआईटी कानपुर, एक आभासी कक्षा सहायता मोबाइल मास्टर जी। उसके बाद इट्स बिटवीन यू अभियान किसने चलाया? इट्स बिटवीन यू अभियान ये आपका चलाया है फ्रेंड्स आपका ये आपका चला है व्हाट्सएप ने। इसका सही आंसर क्या होगा? इट्स बिटवीन यू, इसका आंसर है व्हाट्सएप। उसके बाद आपका जो एक मिशन वृक्षारोपण 2020 है, मिशन वृक्षारोपण 2020 ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये इसका आंसर है भारत में सर्वाधिक आबादी वाला राज्य जो कि है आपका उत्तर प्रदेश। उसके बाद जो पिक्चर है आपकी closest and biggest moon of Mars, यानी कि जो आपकी मार्स की नेचुरल सैटेलाइट है, जो आपका मार्स का बिगेस्ट मून है जिसका नाम है आपका फोबोस, वो अभी किसने रिलीज की थी? वो अभी हाल ही में इसरो ने रिलीज की थी। फोबोस नामक मंगल के सबसे करीबी और सबसे बड़े चंद्रमा की तस्वीर हाल ही में इसरो ने लॉन्च की है। भारत में ऐसा कौन सा पहला राज्य है जहां सभी घरों में एलपीजी गैस कनेक्शन है? फ्रेंड्स इसका आंसर होगा आपका बी, हिमाचल प्रदेश। फ्रेंड्स छात्रों और शिक्षकों के लिए डिजिटल सुरक्षा और ऑनलाइन कल्याण और सर्व, सर्वंदित, सर्वदित वास्तविकता पर एक पाठ्यक्रम हाल ही में किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये आपका दोनों के द्वारा शुरू किया गया है, सीबीएसई प्लस फेसबुक से मिलके। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त में से दो। क्या ऊपर वालों में से दो, सीबीएसई प्लस फेसबुक इसका आंसर हो जाएगा। Curriculum on digital safety and online wellbeing and augmented reality for students and educators किसने लॉन्च किया है? सीबीएसई प्लस फेसबुक दोनों ने। फ्रेंड चलिए 97 में यहाँ पे हमें देखना है कि कौन सी इसमें से स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है। इंतजार आपका, ये जो कैंपेन है किसने स्टार्ट किया है? ये फ्रेंड्स यहाँ देखिए उत्तर प्रदेश ने स्टार्ट नहीं किया है। ये जो इंतजार आपका कैंपेन है ये आपका किसने स्टार्ट किया है? ये मध्य प्रदेश ने स्टार्ट किया है। तो पहली स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है। दूसरी, फिनो पेमेंट्स जो बैंक लिमिटेड है आपके, उन्होंने एक लॉन्च किया है क्या? भविष्य, एक सेविंग अकाउंट है जहां पे एक बचत खाता उन्होंने लॉन्च किया, बचत खाता स्कीम किसके लिए? जो आपके 18 साल से नीचे के बच्चे होते हैं, 10 से 18 साल के बच्चों के लिए लॉन्च किया है। सेकंड स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी गलत है, तो इसमें से जो इनकरेक्ट हो गई है वो आपकी क्या हो गई है? आंसर हो गया ए, केवल एक। पहली वाली स्टेटमेंट गलत है, दूसरी बिल्कुल सही है। उसके बाद आपका 98 क्वेश्चन है, ये कहता है आपका दूरदर्शन को छोड़कर किस देश के केबल टीवी ऑपरेटरों ने भारत के सभी समाचार चैनलों पर प्रतिबंध लगा दिया है? फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका डी, इनमें से कोई नहीं है। इसका आंसर क्या है? नेपाल है। The TV cable operator of which country have banned all the news channels of the India except Doordarshan. सारे के सारे टीवी चैनल्स बैन कर दिए बस दूरदर्शन को छोड़ के। तो वो कौन सा देश है? वो हमारे पास नेपाल है। आंसर होगा डी। फ्रेंड्स फिर आपका 99th क्वेश्चन है आपका कि कौन सी ऐसे राज्य की सरकार के ने राज्य न्यायिक सेवा में अधिक पिछड़ा वर्ग यानी कि जो आपके ओबीसी होते हैं, एमबीसी होते हैं, मोर बैकवर्ड क्लास जो है आपके, उनको 5% आरक्षण की मंजूरी दी है। Government of which state approved the 5% reservation to the more backward classes in the state judicial services. ऐसा आपका कौन सा राज्य है? इसका आंसर होगा आपका राजस्थान। किसने दिया है ये आपका? ये आपका राजस्थान दिया है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी। उसके बाद आपका ये लास्ट क्वेश्चन जो यहाँ आता है, ये देखिए आपका 100 क्वेश्चन, यहाँ आपका टेस्ट फिनिश होता है। जो security end point threat report 2019, ये आपकी किसने रिलीज की थी? ये आपकी रिलीज की आपकी माइक्रोसॉफ्ट ने। किसने? माइक्रोसॉफ्ट ने। तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पे ये वाला आपका जो टेस्ट है ये आपका खत्म होता है पूरा। चलिए मिलते हैं आपके नेक्स्ट टेस्ट में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Take care, tata, bye bye.